हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम Drop Forging पढ़ने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं Drop Forging. Drop Forging की सहायता से हम लोग बहुत ही कॉम्प्लेक्स शेप्स को भी बहुत आसानी से प्रोड्यूस कर सकते हैं। कॉम्प्लेक्स शेप्स। चलिए सेटअप देख लेते हैं Drop Forging का। सबसे पहले हम लोअर डाई को अपने टेबल में या मशीन में फिक्स करते हैं। तो जो लोअर डाई होती है हमारी, ये फिक्स होती है हमारे एनविल मशीन से या टेबल से। उसके बाद जो हमारा अपर डाई होता है वो मूवेबल होता है, वो अप एंड डाउन मूव कर सकता है और उसी के साथ हमारा रैम कनेक्टेड होता है। Ram that is already written here connecting shaft. तो रैम जो है वो हमारा अपर डाई के साथ कनेक्टेड रहता है। उसके बाद जो फाइनल प्रोडक्ट हमको चाहिए उसके लिए हम लोग स्टॉक को हीट करके इन दोनों लोअर डाई और अपर डाई के बीच में प्लेस करते हैं। उसके बाद हम लोग फोर्स अप्लाई करते हैं और फाइनली हमारा जो जॉब है वो हमको मिल जाता है। तो फाइनल जो शेप होगा इसका वो कुछ इस प्रकार से होगा। ये क्लोज्ड डाई है, जो डाई हम लोग यूज कर रहे हैं नॉर्मली क्लोज्ड डाई यूज कर रहे हैं, जबकि Smith Forging में हम लोग ओपन डाई इस्तेमाल करते थे। तो चलिए देखते हैं जो फाइनल शेप आएगा हमारे प्रोडक्ट का वो कुछ इस प्रकार से आएगा। फाइनल शेप आएगा हमारे प्रोडक्ट का वो कुछ इस प्रकार से आएगा। ये एक्स्ट्रा मटेरियल, इसको हम लोग फ्लैश बोलते हैं, इसको हम लोग कट करके रिमूव कर देंगे। This extra material is known as flash, F L A S H. This extra material is known as flash and this will be the our final product. तो अगर PROCESS को हम लोग समझें तो PROCESS बहुत ही आसान है। इसमें हमें लोअर डाई को फिक्स रखना है और अपर डाई हमारा इसमें मूवेबल रहेगा। इसमें हम लोग अपने स्टॉक को हीट करेंगे और प्लेस करेंगे। उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि सक्सेसिव ब्लोज यहाँ पे होते हैं, four to five blows. Blows का मतलब है जो रैम है उसको हम लोग चार से पांच बार अपर डाई को ऊपर से नीचे करते हैं, उसे ही हम लोग सक्सेसिव ब्लोज बोलते हैं। चार से पांच बार जब हम इसे प्रेस करते हैं तब फाइनल प्रोडक्ट हमारा हमें मिलता है। चार से पांच बार जब हम लोग इसको सक्सेसिव ब्लो करते हैं तो पूरी कैविटी जो है यहाँ पे वो फिल हो जाती है और उसके बाद फाइनल प्रोडक्ट हम लोगों को प्राप्त हो जाता है। नॉर्मली अगर इसमें जो PROCESSES यूज होते हैं अगर उसको देखें हम लोग तो इसमें लगभग छः से सात PROCESS यूज होते हैं।
स्टेप्स यूज होते हैं छः से सात Drop Forging में। तो सबसे पहला जो स्टेप है उसे हम लोग फुलरिंग बोलते हैं। फुलरिंग PROCESS में हम लोग एरिया को डिक्रीज करते हैं और लेंथ को इंक्रीज करते हैं। उसके बाद जो दूसरा स्टेप होता है उसे हम लोग एजिंग बोलते हैं। थर्ड स्टेप को हम लोग बेंडिंग बोलते हैं। फोर्थ स्टेप को ब्लॉकिंग बोलते हैं। ब्लॉकिंग स्टेप जो होता है वो लगभग एक तरह से प्राइमरी स्टेप होता है जहां पे लगभग लगभग हमारा फाइनल प्रोडक्ट हम लोगों को मिल जाता है, लेकिन उसमें कुछ और ऑपरेशंस करने होते हैं, जैसे कि ब्लॉकिंग के बाद हम लोग फिनिशिंग करते हैं और फिनिशिंग के बाद हम लोग लास्ट जो स्टेप होता है हमारा वो ट्रिमिंग होता है। फिनिशिंग के बाद ट्रिमिंग, ट्रिमिंग में हम लोग बेसिकली जो फ्लैश होता है इसको कट करके रिमूव करते हैं। तो ये छह से सात PROCESS होते हैं हमारे Drop Forging PROCESS में। अगर एप्लीकेशंस की बात करें Drop Forging के, तो एप्लीकेशंस हैं जैसे ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में क्रैंक है, क्रैंकशाफ्ट बनाना है, कनेक्टिंग रॉड है, रेंचेस हैं, क्रेन हुक्स हैं। तो इन सब एप्लीकेशंस के लिए हम लोग Drop Forging का इस्तेमाल करते हैं। Drop Forging में और अदर PROCESSES में जो सबसे इंपॉर्टेंट डिसिमिलैरिटी है वो ये है कि अदर PROCESSES में कई बार जो फाइनल प्रोडक्ट होता है वो एक ब्लो में या दो ब्लो में मिल जाता है, लेकिन यहाँ पे हमको रेपिटेटिव ब्लोज करने पड़ते हैं। चार से पांच बार हमको या पांच से छह बार हमको सक्सेसिव हैमरिंग करनी पड़ती है, रैम को सक्सेसिव हमको मूवमेंट देना पड़ता है, तब फाइनली हमारा प्रोडक्ट हमको प्राप्त होता है। तो आज की क्लास में हमने Drop Forging देखा, जिसमें हम लोगों ने सेटअप देखा, सेटअप के साथ साथ हम लोगों ने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखे, इंपॉर्टेंट स्टेप्स देखे और उसके बाद एप्लीकेशंस देखे। That's all for today's class. Thank you.